दश्चा़न ये तरी सारेपरतिवत मनेधन क्साओं रादे रादी, अपधने आप्वागत है। मैं हूँ आपके साथ आचार बोषकेंद्र सास्त्री। आज हम बात करेंगे धंतेरस को लेकर की धंध्य। के दिन हमें क्या क्या चीज खरीदिनी चाहिए। किन चीजों से दूर रहना चाहिए, किन चीजों को हमें विशेश मैत्व देना चाहिए, तो इस समय तेईस तारीक की धनतेरस मनाई जाएगी, तेईस अक्टूबर 2022 की धनतेरस मनाई जाएगी, उस दिन आप जाडू खरीद सके तो बहुत ही सुग होता है, धनतेरस की दिन इस्टील का कोई भी एक वरतन आप अवज से खरीदें, धनतेरस हमारे घर में धन लक्षमी को, धन बैवब लक्षमी को अग्रिसित करती है, बढ़ाती है, मा लक्षमी की किरपा सदा हमारे घर पर वरस्ती है, धन तेरस वाले दिन आप कोई सोना चांदी के आभूसन खरीद सकती है इस्टील के वर्तन आप खरीद सकती है ये बहुत सुब दायक होते हैं ज़ाडू आपको अवस्य खरीदना चाहिए उस दिन आपको अपने घर से विसिस कर जिन चीजों का ध्यान रखना है जो नहीं करना है वो है कि पुरानी ज़ाडू को घर से बहार धन तेरस के दिन बिलकुल न निकार है धन तेरस के दिन बिसिस रूप से ध्यान दे कि जाड़ू से पैर ना लगे कोई भी बरतन इस्टिल का, तामबे का, पीतल का, किसी भी चीज का हो आप किसी के लिए धन तेरस के दिन ना दे चाए वो दान हो, चाए वो वैसे हो, ना दे उससे क्या होता है, मालक्षमी उनके साथ चली जाती है और आपके घर में आगमन जब होता है, वो नहीं हो पाता इनके लिए विसीज कर बातों का ध्यान रखना है और इस समय, 23 तारीक, अक्टूबर मास 2022 में धन तेरस को बड़ी धूम धाम से मनाया जाएगा तो आप जाडू या इस्टिल के वरतन या सोने चांदी का अभूसन अवस्य खरीदें जिससे की मालक्षमी की किरपा सदा आपके घर पर वरसे इनी सुमंगल कामनाओं के साथ मुझे दीजिये जाजत रादे रादे